हवाई अडे यानि की एरपोर्ट पे कुछ कारणों के वज़े से सुरक्षा सक्त होती है आम तोर पे ये सुरक्षा इसलिए सक्त होती है ताकि कुछ लोग अपने साथ हानिकार खत्यार या फिर विस्वोट तक वस्तवे ना रखे इतनी सक्त सुरक्षा होने के बावजूद भी कस्तम अधिकारियों ने कुछ ऐसे लोग को पकड़ा है जिन्होंने अपने साथ काफी अजीव और गरीब वस्तवे रखी थी तो चलिए आज की इस वीडियो में हम ऐसी 10 क्रीजियस चीजों के बार में बात करते हैं जिनको लोगों ने स्मगल करने की कोशिश की थी वो भी एरपोर्ट की इतनी सक्त सुरक्षा होने के बावजूद भी तो चलिए अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से देली अपडेट पाने की लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं बाग यानि कि टाइगर के बच्चे से आम तोर पे एरपोर्ट सिक्योरिटी के माध्यम से कुछ लोग जीवित जानवरों को स्मगल करने की कोशिश करते हैं एंड ऐसा ही हुआ टाइगर के इस बच्चे के साथ कि एक महीला ने टाइगर के इस बच्चे को ड्रग से बिहोश करके एक सूटकेस में रखा और उस सूटकेस में आल्रेडी खोजे से बरे हुए जानवरों के खिलोने थे हाला कि इस बैक को जब थाइलेंड के बैंकोक इंटरनेशनल एरपोर्ट पे एक्सरे स्केनिंग के ठूँ डाला तबी ये बात सामने आगे और उस महीला को पकड़ लिया तब दूसरे चीज के बारे में बात करते हैं वो भी जानवर है और वो है मगरमच एक मगरमच के जबड़े में घुरना वो शायद से आप आखरी चीज होगी तो देखना चाते हो उनके भयानक जबड़े आपकी हट्टियों को चूर चूर कर देते हैं ये प्राने इतना खतरनक होने के बावजूद भी एक आत्मी ने इसे स्मगल करने की कोशिश की बांग दुबई साल पहले कबूतर को बोजन और मनोरंजन के लिए यूस किया जाता था बट अब ऐसा हुआ कि दुबई एरपोर्ट पे एक आदमी को पकड़ा गया जिसके पैंट के अंदर कबूतर भरके रखे थे एंड रिपोर्ट के मुताबिक ये कबूतर के अंदर ड्रक्स क दुबई एरपोर्ट पे पकड़ा जा चुका था तो चौती वस्तुए के बारे में बात करते हैं वो है 94 आइफोन तो येस वैसे तो आइफोन 2007 में लॉंच किया गया था एंद तब से लेके आज तक लोगों के बीच में आइफोन का काफी ज्यादा क्रेज है एंड येस य लिए काफी लोग आइफोन को स्मगल करने की कोशिश करते हैं बट इसी बीच एक बार कस्टम अधिकारियों ने एक ऐसे चाइनीज आदमी को पकड़ा जो अपने साथ एक नहीं दो नहीं बल्कि 94 आइफोन को स्मगल करने की कोशिश कर रहा था हॉंग कॉंग से लेके लगता है खुद को बचाने के लिए एक व्यक्ति ने अपने साथ एक मिसेल रखा होगा हाला कि ये मिसेल को तुलसा इंटरनेशनल एरपोर्ट पे जप्त किया गया है और फॉस फिर वो आदमी को भी प्लेन पे जाने से रोप लिया गया तो हम छटे चीज के बार में बात क लगता है कि शायद से वेकेशन पे वो महीला भी अपने पेट को लिके जाना चाहती थी बढ़ाला कि वह महीला और वो लाइफ चिवावा दूनों को फ्लाइट में चणने से रोक लिया गया तो चलिए अब हम जो साथवी चीज के बार में बात करते हैं वह धन से बारा हु लग करने की कोशिश की जहां पे इस क्रोवाजोंस में यूरो करन्सी की थप्पिया अंदर रखी गई और इनको स्मगल करने की कोशिश की थी तो चलिए अब हम जो आठवी चीज के बार में बात करेंगे वह है चौकलेट से लिपित हिरोई चौकलेट अकसर खुशी और उत्सव से जुड़ा होता है बट कुछ लोग ऐसे ओवर स्मार्ट होते हैं जो चौकलेट का उप्योप करके हिरोई यानि की ड्रग को स्मगल कर रहे थे तो हम जो नौबी चीज के बार में बात करेंगे वह है गाई का दिमाग काईरो इंटरनेशनल एरपोर्ट पे 420 पाउंड का फ्रोजन गाई का दिमाग कंफेस्टिकेट किया गया था देखा जाए तो ये बिमाग को फ्रीजर बॉक्सेस में रखे गये थे एंड इ अब हम आखरी और दसवी चीज के बार में बात करते हैं तो वह है फिफ्टीवन ट्रॉपिकल फिश तो चाल दो हसार पांच में मेलबॉन अंदर रास्ट्रिय हवाई अड़े पे सुरक्षा अधिकारी ने एक महीला के स्कूर्ट के अंदर कुछ हलचल नोटिस की तो उसी क स्म Playstation की से अफरें टोफ्रेंस यह थी दस क्रेजियस चीज़ें जो कुछ लोगों ने एर्पोर्ट पे स्माझल करने की को शिच की है झाल झाल